और आज आपको इस साइड देखने के लिए मिल रहे होंगे काफ़ी सारे पत्थर अब देखने के लिए मिल रहे हैं दोस्तों गंगा जी में, नहीं तो ये पूरे ढक चुके थे। rishikesh में आते हो और अगर आप वाटरफॉल के लिए जाना चाहते हो तो दोस्तों rishikesh में वाटरफॉल तीन मैंने आपको बताए थे, उनमें से सितंबर और अक्टूबर में rishikesh में काफ़ी अच्छा मौसम हो जाता है। जैसे कि आप आज देख सकते हो काफ़ी मज़ेदार मौसम है आज। धीरे धीरे भीड़ बढ़ रही है आजकल rishikesh में, बीच में तो खाली हो गया था, अब श्रद्धालुओं की भीड़ भी बढ़ने लगी है। और गंगा जी का जो बहाव है दोस्तों, गंगा जी का जो गंगा स्तर है वो काफ़ी कम होने लगा है। दोस्तों आज मौसम काफ़ी मज़ेदार है, आप rishikesh में आ सकते हो, दर्शन कर सकते हो और घूम सकते हो, फिर सकते हो। और हाईवे भी आज क्लियर है दोस्तों, केदारनाथ हाईवे, बद्रीनाथ हाईवे, चारों धाम की यात्रा भी अब। हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे एक और नई वीडियो पे। और आज का वीडियो भी हमने शुरू करी दिया है देवभूमि उत्तराखंड rishikesh से। तो दोस्तों आपको मेरे पीछे rishikesh का खूबसूरत सा नज़ारा भी देखने के लिए मिल रहा होगा। और टाइम हो चुका है शाम के साढ़े चार बज चुके हैं, साढ़े चार बजे का ये वीडियो हमने शुरू किया है rishikesh से। और आज मौसम देख सकते हो दोस्तों, काफ़ी मज़ेदार मौसम है आज। और सुबह से तो धूप लगी हुई थी और अब मौसम चेंज हो गया है। आज मौसम थोड़ा चेंज हो गया है दोस्तों, दस दिन हो गए हैं लगातार मौसम काफ़ी अच्छा चल रहा था और आज मौसम थोड़ा सा चेंज हो गया है। सामने काले बादल छाए हुए हैं, लगता है जैसे कि दोबारा से बारिश हो सकती है आज। और सामने आज गंगा जी का स्तर भी काफ़ी कम हो गया है दोस्तों आजकल। हर हर गंगे नमामि गंगे। और अभी देख सकते हो यहाँ पे आज भी काफ़ी भीड़ हो गई है दोस्तों। अभी धीरे धीरे भीड़ बढ़ रही है आजकल rishikesh में, बीच में तो खाली हो गया था, अब श्रद्धालुओं की भीड़ भी बढ़ने लगी है। और गंगा जी का जो बहाव है दोस्तों, गंगा जी का जो गंगा स्तर है वो काफ़ी कम होने लगा है आजकल। यहाँ तक पानी का बहाव आ गया था दोस्तों, ये पूरा यहाँ तक पानी का बहाव आ गया था। और आज देख सकते हो आज ग्यारह या बारह दिन हो गए हैं, गंगा स्तर काफ़ी कम हो गया। और आज का ये मौसम देख सकते हो दोस्तों, काफ़ी मज़ेदार है, काफ़ी ठंडा मौसम है दोस्तों आज rishikesh में। अभी यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे काफ़ी मटमैला जो गंगा जल चल रहा था, आजकल ये हल्का साफ हो गया है, गंगा जल भी अब थोड़ा साफ हो गया है। और वहाँ से भी जो धारा देखने के लिए मिल रही है हल्का अब क्लियर साफ सा देखने के लिए मिल रहा है। नहीं तो बीच में गंगा जल था उसमें काफ़ी रेत चल रही थी और आज गंगा जल का थोड़ा साफ देखने के लिए मिल रहा है। अभी हम आगे चलते हैं। और कभी कभी उमस तो हो रही है, उमस अभी भी हो रही है, बट जैसे पहले उमस हो रही थी, गर्मी हो रही थी, अब वैसी गर्मी नहीं हो रही है rishikesh में। सुबह और शाम को हल्का ठंडा हो गया है और ठंडी हवा भी चल रही है आजकल।
आगे भी चलेंगे। आज सामने भी काफ़ी भीड़ है दोस्तों, सामने भी काफ़ी भीड़ हो रही है आज। उस साइड को राम झूला के ऊपर तो काफ़ी भीड़ हो रही है अभी भी। आ, सामने देखने के लिए मिल रहा होगा आपको, राम झूला के ऊपर काफ़ी भीड़ हो रही है अभी भी। सामने काफ़ी सारे लोग खड़े और देखने के लिए मिल रहे होंगे आपको। दो चार धूप पड़ने से गंगा जी का स्तर काफ़ी कम हो गया है दोस्तों। ये पूरा सूखा सूखा सा हो गया है, नहीं तो ये पूरा हिस्सा डूब गया था यहाँ पे। और काफ़ी ऊपर से लोग गंगा जी का तांडव देख रहे थे यहाँ पे बैठ के। मैंने एक दिन वीडियोस बनाया था, पहली वीडियोस बनाया था, तो उसमें गंगा जी का तांडव लोग ऊपर से देख रहे थे, पूरा हिस्सा भर गया था दोस्तों यहाँ पे। तो दोस्तों सितंबर और अक्टूबर में ऋषिकेश में काफ़ी अच्छा मौसम हो जाता है, जैसे कि आप अभी देख सकते हो, जैसे कि आप आज देख सकते हो, काफ़ी मज़ेदार मौसम है आज। सितंबर की दो तारीख हो गई है और दो तारीख से हल्के हल्के काले बादल तो लगे हुए हैं दोस्तों, और दोबारा से इस साइड से तो धूप आ रही है और पता नहीं आज बारिश होगी या नहीं होगी, बट आज मौसम सामने का काफ़ी मज़ेदार है दोस्तों। काफ़ी लोग बैठे हुए हैं ये गंगा घाट पे, और ये देख सकते हो आज गंगा का बहाव यहाँ से देख सकते हो दोस्तों काफ़ी नीचे जा चुका है। आपको आपने काफ़ी सारी वीडियोस देखी होंगी, मैंने मैंने जो भी यूट्यूब पे अपलोड की है वीडियो, उनमें से आपने कई वीडियो पे देखा होगा गंगा स्तर कहाँ तक था, और आज देख सकते हो लोग कहाँ तक बैठे हुए हैं। जो यहाँ पे श्रद्धालु आए हुए हैं काफ़ी दूर तक गंगा के पास बैठे हुए हैं अभी। अगर आप इस साइड को आना चाहते हो, यहाँ पे आना चाहते हो, तो आप सीधा सामने से आ सकते हो। वो सामने से आप परमार्थिकी की परमार्थिकी से आ सकते हो, सामने परमार्थिकी से आने का है यहाँ पे। और ये यहाँ पे काफ़ी शांत जगह है दोस्तों, यहाँ पे ज़्यादा शोर शराबा नहीं है। सामने तो काफ़ी सारे आश्रम हैं, धर्मशाला हैं दोस्तों, वहाँ पे इसलिए भीड़ हो जाती है। सामने बड़े बड़े धर्मशाला हैं और आश्रम हैं, और उन आश्रम की वजह से वहाँ पे काफ़ी सारी भीड़ हो जाती है। और इस साइड थोड़ा शांत है दोस्तों, यहाँ पे घूमने के लिए और बैठने के लिए, सादा यो, योगा साधना करने के लिए यहाँ पे काफ़ी मज़ेदार है। और सामने हल्की फुल्की गंगा आरती इधर भी होती है दोस्तों, और काफ़ी भव्य गंगा आरती के दर्शन सामने होते हैं, और सामने भी देखने के लिए मिलते हैं, जो शत्रुघ्न घाट की साइड भी मिलते हैं। और यहाँ से आगे जाओ पे घूमने के लिए काफ़ी है दोस्तों आगे तक, तो अभी हम आगे चलते हैं और मौसम देखते हैं आज मौसम कैसा रहता है दोस्तों। अभी तो मौसम काफ़ी मज़ेदार है, हल्के हल्के काले बादल भी छाए हुए हैं ऊपर, और मौसम का कुछ पता नहीं है दोस्तों, पल भर में बदल जाता है। जैसे कि सितंबर लग चुका है, मौसम हल्का हल्का अभी भी सामने आपको देखने के लिए मिल रहा हो जंगलों में, और सामने के जो पहाड़ हैं उनमें हल्के हल्के काले बादल भी लग चुके हैं दोबारा से, और फिर से कभी धूप आ जा रही है और फिर से बादल लग जा रहे हैं। और सामने आज पिल्लर जो आपको सामने देखने के लिए मिल रहे हैं उन अब वो देखने के लिए मिल रहे हैं।
rishikesh में आते हो और अगर आप वाटरफॉल के लिए जाना चाहते हो तो दोस्तों rishikesh में वाटरफॉल तीन मैंने आपको बताए थे, उनमें से जो नीर वाटरफॉल है वहाँ पे कंडीशन काफ़ी ख़राब है आजकल। वहाँ पे आप अभी मत जाना, फ़िलहाल वहाँ पे मत जाना, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी टूट फूट हो रखी है और रास्ते भी बंद है। वहाँ पे आने जाने के जो रास्ते हैं वो भी बंद हो रखे हैं वहाँ पे। फ़िलहाल आप एक दो हफ्ते तक वहाँ पे ना जाना, क्योंकि अगर आप वहाँ पे जाओगे तो आपको आने जाने में काफ़ी दिक्कत हो जाएगी। काफ़ी बड़े बड़े पत्थर आए हुए हैं दोस्तों जो रास्ता है नीर वाटरफॉल का जाने के लिए। और आप सीक्रेट वाटरफॉल के लिए जा सकते हो वहाँ पे, वहाँ पे इतना टूट फूट नहीं है, बट हल्के हल्के पत्थर तो आए हुए हैं वहाँ पे। और पटना वाटरफॉल के लिए भी जा सकते हो, वहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। बट नीर वाटरफॉल वहाँ पे थोड़ा दिक्कत हो जाएगी आपको जाने के लिए। वहाँ पे पत्थर और जो ऊपर का टॉप का वाटरफॉल है दोस्तों वो टूटा हुआ है, जहाँ पे पानी स्टॉक होता है, जहाँ पे पानी रुकता है और फिर वाटरफॉल बनता है उससे, तो वो जगह पूरी टूट रखी है। जो दीवार होती है वाटरफॉल की वो टूटी हुई है दोस्तों। आज आपको यहाँ पे भी देखने के लिए मिल रहे होंगे। अब यहाँ पे भी काफ़ी श्रद्धालु देखने के लिए मिल रहे हैं दोस्तों आज। और गंगा घाट पे, और अब जो गंगा आरती के स्थल डूब गए थे, गंगा आरती के स्थल डूब गए थे, गंगा घाट डूब गए थे, अब वो संपूर्ण रूप से आ, सही हो चुके हैं दोस्तों। वहाँ पे दोबारा से गंगा आरती और गंगा घाट में अभी स्नान कर रहे हैं लोग, नहीं तो पहले वहाँ पे पूरा डूब गया था, इसलिए वहाँ पे गंगा घाट पे स्नान और गंगा आरती के लिए बंद कर दिया गया था, अलग हिस्से पे हो रही थी। अगर आप त्रिवेणी घाट जाते हो और त्रिवेणी घाट के लिए जो गंगा आरती हो रही थी, त्रिवेणी घाट में सोलह गंगा आरती होती है दोस्तों, और बीच में गंगा जी के बहाव के कारण वो पूरा डूब गया था, गंगा आरती का स्थल डूब गया था। फिर वहाँ पे एक गंगा आरती हो रही थी और अब वहाँ पे दोबारा से सोलह गंगा आरती स्टार्ट हो गई है। अब वहाँ पे दोबारा से सोलह गंगा आरती स्टार्ट हो गई है। अगर आप वहाँ जाते हो तो आप फिर से गंगा आरती के दर्शन कर सकते हो। जैसे जिस विधि विधान से वहाँ पे गंगा आरती होती थी, सोलह गंगा आरती, वो दोबारा से वहाँ पे हो रही है आजकल। और ये देख सकते हो सामने आज काफ़ी श्रद्धालु बैठे हुए हैं। सो दोस्तों आज यहाँ पे चालान भी हो रहा है, अगर आप यहाँ पे आते हो तो थोड़ा संभल के आए। और आज ब्रिज के ऊपर भी काफ़ी भीड़ हो रही है दोस्तों, सामने आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। और यहाँ पे चालान हो रहा है दोस्तों। अगर आप दो पहिया वाहन से आते हो और अगर आप बिना हेलमेट का यहाँ पे आओगे, बिना हेलमेट के यहाँ पे आओगे तो आपको यहाँ पे चालान भरना पड़ सकता है दोस्तों। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे पुलिस खड़ी देखने के लिए मिल रही होगी।
ये सामने देख सकते हो आज गंगा जी में ये सामने आपको काफ़ी सारे पत्थर देखने के लिए मिल रहे हैं, ये पूरे देखने के लिए मिल रहे हैं दोस्तों। ये बीच में पूरे ढक चुके थे और यहाँ पे गंगा का बहाव काफ़ी तेज़ था इसलिए। और यहाँ पे भी एक टूरिस्ट के हिसाब से काफ़ी टूरिस्ट आते हैं दोस्तों इस साइड को, और काफ़ी शांति है इस साइड। जब भी आप इस साइड को आते हो सामने से तो आप साइड ही साइड इस साइड को सीधा आगे, तो यहाँ पे भी काफ़ी टूरिस्ट घूमने के लिए आते हैं दोस्तों। अभी आपको देखने के लिए मिलेगा काफ़ी सारे मेरे पीछे भी और आगे तक जाने के लिए है दोस्तों। यहाँ से वैसे त्रिवेणी घाट यहाँ से लगभग पाँच या छः किलोमीटर की दूरी पे काफ़ी सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे गंगा आरती होती है। और यहाँ पे जहाँ पे गंगा आरती का स्थान था वो पूरा डूब चुका था, अब संपूर्ण रूप से गंगा आरती वहीं पे होती है जो दोस्तों जहाँ पे स्थान था गंगा आरती का। और आज उस साइड भी मैं आपको लेके चलूँगा। आज भी काफ़ी टूरिस्ट घूमने फिरने के लिए यहाँ पे आते हैं शाम को और सुबह को दोस्तों। यहाँ पे कोई रोक टोक नहीं है, ना ना ही यहाँ पे कोई चार्ज लिया जाता है, ना ही यहाँ पे कोई गेट है दोस्तों आने के लिए। आप कोई भी टाइम और कभी भी यहाँ पे आ सकते हो। आज भी देख सकते हो आपको सामने काफ़ी सारे श्रद्धालु और टूरिस्ट घूमने फिरने के लिए देखने के लिए मिल रहे होंगे दोस्तों। और सामने गंगा जी का ये खूबसूरत सा नज़ारा, खूबसूरत सा यहाँ का व्यू भी रहता है दोस्तों, काफ़ी मज़ेदार व्यू रहता है। यहाँ पे आप आके रील शूट कर सकते हो और यहाँ पे आप वीडियो शूट कर सकते हो। यहाँ पे कोई रोक टोक नहीं रहती है। काफ़ी अच्छी जगह है दोस्तों घूमने फिरने के लिए। और घूमने फिरने के लिए काफ़ी बड़े बड़े आश्रम और यहाँ सामने आपको धर्मशाला भी मिलेंगी जब आप इस रूट से जाते हो। यहाँ से ये दृश्य देख सकते हो सामने के, अब पूरा साफ हो जाएगा धीरे धीरे, नदी का बहाव और भी कम हो जाएगा। और इस साइड मैं आपको सामने लेके चलूंगा तो सामने जो गंगा आरती का स्थान था वो अब संपूर्ण रूप से वहाँ पे काफ़ी लोग अब देखने के लिए मिल रहे हैं दोस्तों। वो तो पूरा डूब गया था बीच में, और ये रेत यहाँ तक आई हुई है दोस्तों। यहाँ पे ये रेत आज भी यहाँ पे देख सकते हो, ये रेत यहाँ तक बहाव चल रहा था गंगा जी का दोस्तों। उस दिन यहाँ पे इतना तेज बहाव हो गया था एक टाइम, आप मेरे को वीडियोस बनाने में काफ़ी डर लग रहा था जब गंगा जी का तांडव चल रहा था दोस्तों गंगा जी में। यहाँ पे काफ़ी सारे रैपिड हैं और इसलिए गंगा स्नान नहीं करता है कोई भी। जब भी आप इस साइड को आते हैं तो यहाँ पे आप कभी गंगा स्नान ना करें। यहाँ पे रैपिड काफ़ी सारे हैं दोस्तों। वैसे ऊपर भी लिखा हुआ है दोस्तों सामने कि यहाँ पे स्नान करना वर्जित नहीं है, आप स्नान नहीं कर सकते हो यहाँ पे। और ये देख सकते हो यहाँ पे ये यहाँ तक आई हुई है दोस्तों ये रेत। और सामने देख सकते हो पूरा खुल चुका है, यहाँ पे गंगा आरती भी होती है दोस्तों। आज का वीडियो हम ऊपर से अभी आगे जाएंगे। और इस साइड को भी काफ़ी भीड़ लगी रहती है, आगे भंडारे होते हैं और वहाँ पे भंडारा होता है, इसलिए इस साइड को ज़्यादा भीड़ लगी रहती है। और थोड़ी देर में यहाँ पे भी गंगा आरती स्टार्ट हो जाएगी दोस्तों। जो हिस्सा है इससे आगे गंगा आरती होती है और काफ़ी भव्य गंगा आरती होती है। और ये नज़ारा देख सकते हो काफ़ी मज़ेदार।
इससे आगे मैं आपको दूसरे दिन किसी दूसरी वीडियो में लेके जाऊंगा। मौसम काफ़ी मज़ेदार है, आप rishikesh में आ सकते हो, दर्शन कर सकते हो और घूम सकते हो, फिर सकते हो। और हाईवे भी आज क्लियर है दोस्तों, केदारनाथ हाईवे, बद्रीनाथ हाईवे, चारों धाम की यात्रा भी अब चालू हो चुकी है। वहाँ पे भी बीच में रोक टोक थी बट अब रोक टोक नहीं है दोस्तों। और जो यमुनोत्री गंगोत्री हाईवे है वो भी अब खुल चुका है, आप आ सकते हो, जा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होगी दोस्तों। और हल्की हल्की उमस हो रही है आजकल और ज़्यादा गर्मी नहीं हो रही है rishikesh में। और गंगा जी का बहाव भी काफ़ी कम हो गया है आजकल। तो दोस्तों इस साइड को अब काफ़ी ज़्यादा भीड़ हो गई है और घूमने फिरने के लिए काफ़ी लोग यहाँ पे आते हैं। अगर आप इस साइड को आते हो तो शाम को यहाँ पे काफ़ी रश और काफ़ी क्राउड हो जाता है दोस्तों इस साइड को। और अब मौसम साफ हो गया है दोस्तों, बीच में तो लग रहा था चार साढ़े चार बजे ऐसा लग रहा था जैसे बारिश आने वाली है। अगर आप कल rishikesh आते हो, परसों rishikesh आते हो तो दोस्तों मौसम अभी साफ है, बारिश का कोई भी ऐसा सीन नहीं है कि बारिश आ सकती है। हल्के हल्के काले बादल तो लगे हुए हैं बट अभी मौसम साफ हो गया है।
दत्तानन्दोदयम्बिके रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि पत्नीं मनोरमाम्। ॐ इति देव्या अर्गलास्तोत्रं सम्पूर्णम्।
काफी बड़ा रैपिड अभी देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे रैपिड अभी तक है, ये रैपिड पहले भी बन रहा था, यहाँ पे काफी बड़ा रैपिड पहले भी था और आज भी रैपिड सेम देखने के लिए मिल रहा होगा दोस्तों। ये रैपिड ऐसी ही रहेगा दोस्तों और इस रैपिड की चपेट में अगर कोई आ गया तो क्या होगा दोस्तों। अभी देख सकते हो यहाँ पे एक रैपिड बन रहा है और यहाँ बीच में अभी एक कोई भी रैपिड नहीं है। अब दोस्तों सामने आपको देखने के लिए मिल रही है, यहाँ पे भी गंगा आरती होती है दोस्तों।
जो उसी राह पे चल
ये पूर्णानंद घाट है और पूर्णानंद घाट में हर हर दिन शाम को साढ़े छह बजे लगभग गंगा आरती होती है। अभी शांत घाट है दोस्तों, यहाँ पे बैठने उठने के लिए काफी मजेदार है। सो आज हम इस वीडियो को यहीं तक एंड करते हैं दोस्तों, मिलता हूँ फिर मैं आपको दूसरे दिन किसी दूसरी वीडियोस में।
सबको आनंद देती, छूटे ना इससे, कोई इससे वो ना हो जाए कि नहीं अरे हमें तो मिले ही नहीं, हम तो जान ही नहीं पाए कि यहाँ आरती भी होती है, यहाँ ऐसा होता है। ऐसा नहीं, हम इस कोशिश करेंगे कि आप सबको ये सबको कोशिश करोगे कि आपको मिले, आरती मिले, आप लोग यहाँ बैठे, आप लोग थोड़ी देर माँ गंगा का ध्यान करें। है सबकी है, सबकी सुनती है, किसी को निराश नहीं करती, सभी का यहाँ पर पालन पोषण होता है, सभी यहाँ पर। तो वो आपका काम देखिए कितनी जल्दी होता है, क्योंकि वो आंसुओं की पुकार सुनती है, झूठी पुकार को नहीं सुनती कि आपने धूप लगा दी, दिया जला।